नमस्ते, राधे राधे, हेलो एवरीवन। सभी प्यारे बच्चों को बहुत बहुत welcome in our channel Bioverse the universe of biology. तो जैसा कि आप सबको पता है कि आप सबके पेपर्स आने वाले हैं, मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ के पेपर आपके नवंबर में और दिसंबर में होने वाले हैं। तो उसी हिसाब से हम आपका सिलेबस कर रहे थे, तो सिलेबस में आपके कुछ बचा नहीं है। अगर कोई चीज़ ऐसी लगती है कि जो मैंने नहीं पढ़ाया तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, वो मैं पढ़ा दूंगी। तो आज हम जैसा कि आप पेपर देख के समझ पा रहे हो कि bsc 1st semester के जो, अ, पेपर फर्स्ट है, जो, सॉरी, bsc 1st semester का जो zoology का पेपर है उसको हम देखने वाले हैं। मॉडल पेपर बेसिकली किस तरीके का पू-, पेपर पूछा जाता है। देखिए, सारी यूनिवर्सिटीज़ के पेपर सेम होते हैं। मैं यहाँ किसी यूनिवर्सिटी का नाम नहीं लिखूंगी कि ये कौन सी यूनिवर्सिटी का है। बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं, वी बी पी एस यू है, सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी है, डी डी यू है, एम जे पी आर यू है, इतनी सारी यूनिवर्सिटीज़ के बच्चे हमसे जुड़े हुए हैं। बस क्वेश्चन में क्या डिफरेंस होता है कि आपके तीन पार्ट में क्वेश्चन रहता है, अगर रिटर्न वाला है, शॉर्ट टाइप का, लॉन्ग टाइप का और वेरी लॉन्ग टाइप का। कहीं पे यही क्वेश्चन 75 मार्क्स का होता है, कहीं पे 100 मार्क्स का होता है। तो बस, बस क्या होता है, नंबर वेरी करता है, नंबर अलग-अलग हो जाते हैं, आपके क्वेश्चंस उसी तरीके से रहेंगे। कहीं पे स-, फिफ्टीन, फ-, आपके 1500 वर्ड यानी कि 500 शब्दों में लिखना होता है, कहीं पे 1000 शब्दों में, कहीं पे आपके 800 शब्दों में, तो बस वही बदलता है, बाकी कोई चीज़ नहीं बदलती है। तो पेपर आपका सेम रहने वाला है। और ये जो पेपर मैंने उठाया है ये मैंने, अ, एक यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से ही लिया है, ठीक है। और मोस्टली बच्चे मुझे भेजते हैं पेपर, तो मैं उनसे कराती हूँ। फर्स्ट ईयर का मेरे पास था नहीं, तो मैंने एक ब-, एक बच्चे ने रिक्वेस्ट की है कि आप मॉडल पेपर दिखा दीजिए, तो मैंने सोचा कि सभी बच्चों को नीड होगी तो क्यों ना बता दिया जाए। तो इसमें हम देखेंगे कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एक्चुअल पेपर में, ठीक है। तो चलिए डिस्कस करते हैं, लेकिन डिस्कस करने से पहले अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती हैं तो आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी ये चीज़ मिल सके, ठीक है। सभी बच्चों को फ़ायदा, जितने भी लोग हमसे जुड़ सकते हैं उन सबको फ़ायदा हो, ठीक है। आपको यही देखना है, दिवाली भी आ रहा है, इतना अच्छा मौ-, पर्व है हमारा, सभी का पर्व है पूरे हमारे इंडियंस का, तो उस पर आप शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। और इसमें ये पेपर 2023 का है, मतलब इसके पहले वाले ईयर में जो हुआ है, ठीक है। अ, बात की जाए तो पेपर का नाम आपके क्या है, साइटोजेनेटिक्स आपका, ठीक है, साइटोजेनेटिक्स और इन्फेक्शियस डिजीज, इनमें नाम लिखा गया है, ठीक है। जनरली साइटोजेनेटिक्स, साइटोलॉजी के बारे में, जेनेटिक्स के बारे में और कुछ इन्फेक्शियस डिजीज के बारे में हमको पढ़ना है, ठीक है। इस, ये जो पेपर है वो पेपर 2 आवर्स का है, कहीं कहीं पे यही पेपर, अ, जो है 3 आवर्स का भी होता है, ठीक है।
और यहाँ पे मार्क्स जो है इस पेपर में वो 75 मार्क्स है। कहीं पे ये मार्क्स 80 हो जाते हैं, कहीं पे 100 हो जाते हैं। वेरी करता है कि यूनिवर्सिटीज़ अलग-अलग होती हैं तो वो अपने हिसाब से कंडक्ट कराती हैं, ठीक है। बट पेपर नहीं बदलने वाला है, सिलेबस नहीं बदलेगा, क्योंकि आपका न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 में आया है उसने ये डिसाइड कर दिया है कि सभी जगहों पे पेपर यही होगा और उसका सिलेबस सेम होगा। कोई कोई यूनिवर्सिटी है जिन्होंने थोड़ी थोड़ी चीज़ें रिड्यूस कर दी हैं, बट ओवरऑल सभी चीज़ें यही हैं, ठीक है। कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए, नोट दिया हुआ है कि attempt all question for all section as per instruction. जैसा कि आपको निर्देश दिया जाता है उसी के हिसाब से आपको सभी प्रश्नों के उत्तर देने हैं, ठीक है। जिसमें थ्री सेक्शंस में डिवाइड है, section A, section B, section C. Section A है आपका वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, ठीक है, very short answer type question. इन प्रश्नों के उत्तर आपको कितने छोटे में देना, अति लघु उत्तरीय प्रश्न। यहाँ पे मेंशन भी कर दिया है, attempt all part of this question. इस क्वेश्चन का सभी जो भाग है आपको करना है, और कितने वर्ड्स में, 50 वर्ड्स में आपको करना है, 50 शब्दों में करना है। मिनिमम आप ले सकते हैं एक पेज या हाफ पेज, इस तरीके से आपका हो सकता है। 10 क्वेश्चन दिए हैं, हर क्वेश्चन पे 3 नंबर है, 30 नंबर, तो ये सबसे ज़्यादा स्कोरिंग क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन को हम लोग। इस सेक्शन का ये पहला क्वेश्चन है, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, पहला ही पूछा गया है डेस्मोसोम्स, ठीक है। डेस्मोसोम्स क्या होते हैं, ठीक। डेस्मोसोम्स कहाँ पे बनता है इसके बारे में बताना है, पढ़ाया गया है, ठीक है। सेल जंक्शन पढ़ाया गया है। सेल जंक्शन में क्या किया गया, डेस्मोसोम्स आपको बताए गए हैं। डेस्मोसोम्स क्या करते हैं, सेल को क्या करते हैं, कनेक्ट करने का काम करते हैं और सेल को इंटीग्रिटी, मजबूती प्रदान करते हैं, कनेक्ट करने का काम करते हैं, ये आपको बताया गया है। देन दूसरा क्वेश्चन है व्हाट इज एंडोसाइटोसिस। थोड़ी थोड़ी चीज़ें मैं बताऊंगी, बाकी सारे लेक्चर्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं, Playlist मैं अटैच कर दूंगी फ़र्स्ट सेमेस्टर का इसी वीडियो के नीचे, वहां जाकर आप देख सकते हैं। एंडोसाइटोसिस का प्रोसेस क्या होता है, जब इस तरीके से मैंने बताया था, जब किसी सेल के बाहर, मान लीजिए इस चीज़ को कोई मॉलिक्यूल है, कोई भी मॉलिक्यूल है, एच टू ओ है, आपको कोई छोटा मॉलिक्यूल है, एमिनो एसिड है, कुछ भी, इसको अंदर जाना है तो क्या होता है, सेल की जो मेम्ब्रेन होती है इस तरीके से वेसिकल्स बनाती है, इसके अंदर ये आता है और ये इस तरीके से नीचे चला जाता है, ठीक है। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, एंडोसाइटोसिस, और इसको डिटेल में बताया गया, ठीक है। क्रिस्टी, क्रिस्टी क्या है, क्रिस्टी कहाँ पाई जाएगी, एक वर्ड और है सिस्टर्नी, ठीक है, सिस्टर्नी। क्रिस्टी और सिस्टर्नी में आप बहुत कंफ्यूज होते हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में जो भी बच्चे जिन्होंने वीडियो देखी है तो आप बताएंगे कि क्रिस्टी कहाँ पाई जाती है और सिस्टर्नी कहाँ पाई जाती है। ये वाला ये चीज़ मैंने बताऊंगी, आपको बताना क्रिस्टी कहाँ पाई जाती है और सिस्टर्नी कहाँ पाई जाती है, ठीक है, ये चीज़ मैंने बताऊंगी। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा गया है कि सेवेंटी एस, तो सेवेंटी एस क्या होता है? अस्तर अस यहाँ पे लिखा, अस्तर एस लिखा हुआ, लेकिन यहाँ अस्तर एस नहीं होगा। एस का मतलब होता है स्वेट्सबर्ग, ठीक है। स्वेट्सबर्ग क्या है, स्वेट्सबर्ग क्या है, ये सब आपको पता होगा कि यहाँ पे बात की जा रही है सेवेंटी एस टाइप के राइबोसोम की। आप सबको पता है एट्टी एस और सेवेंटी एस दो टाइप के राइबोसोम होते हैं। सेवेंटी एस राइबोसोम किसमें पाया जाता है? आपके प्रोकैरियोट्स में पाया जाता है, ठीक है, प्रोकैरियोट्स में पाया जाता है सेवेंटी एस टाइप का राइबोसोम। स्ट्रक्चर भी मैंने आपको बताया है, इसमें किस तरीके से स्मॉल सब यूनिट होती है, किस तरीके से लार्ज सब यूनिट होती है, सब कुछ बताया है आपने किया है। पैकेटीन क्या है? पैकेटीन स्टेज है किसका? क्रोमोसोम का। यहाँ पे क्या होती है रेप्लिके, यहाँ पे जो क्रोमोसोम होता है वो क्या होता है, बहुत ज़्यादा जाइंट हो जाता है। क्या हो जाता है? जाइंट हो जाता है। उसमें रेप्लिकेशन तो होता है लेकिन वो क्या होता है फिर आगे डिवाइड नहीं होता, बहुत ज़्यादा जाइंट हो जाता है। तो जाइंट क्रोमोसोम भी इसके नाम से इसको जाना जाता है। पैटी, पैकेटीन क्या है? एक क्रोमोसोम है। स्थूल सूत्रावस्था हिंदी तो इसकी बहुत माशाल्लाह है, बट <laughs> पैकीटीन स्टेज होता है क्रोमोसोम का, मैंने ये भी आपको बताया है। टेस्ट क्रॉस क्या होता है, ठीक है, टेस्ट क्रॉस और बैक क्रॉस के बारे में आपको बताया गया है। टेस्ट क्रॉस और बैक क्रॉस क्या होता है, टेस्ट क्रॉस और बैक क्रॉस दोनों में डिफरेंस होता है। टेस्ट क्रॉस मैंने आपको बताया था कि जब हमें आगे किसी प्रोजनी के बारे में चेक करना होता है तो हम टेस्ट क्रॉस करते हैं। क्या करते हैं ये भी मुझे, ये मुझे जिन बच्चों ने क्लास किया है आप बताएंगे कि इसमें क्या होता है। अगर हम कैपिटल टी कैपिटल टी ले रहे हैं तो इसके साथ हम किसका क्रॉस कराते हैं, स्मॉल टी स्मॉल टी का, हेट्रोजाइगस का, कैपिटल टी स्मॉल टी, किसका हम क्रॉस कराएंगे ये आपको बताना है, मैंने डिटेल में बताया इसको। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है जीआरडीएसिस। क्या पूछा गया है? जीआरडीएसिस। जीआरडीएसिस, जीआरडिया आपको बताया गया है। जीआरडिया एक क्या होती है, स्पीसीज होती है, ठीक है, जीआरडिया एक स्पीसीज होती है। इससे क्या होता है, इससे कॉज होता है जीआरडीएसिस, ठीक है। Apoptosis, what is apoptosis? Apoptosis एक प्रोसेस है, इसको क्या कहते हैं, programmed cell death. Programmed cell death, cell की प्रोग्रामिंग करके डेथ कराना क्या कहलाता है, अपोप्टोसिस कहलाता है। अपोप्टोसिस भी आपको बताया गया, प्रोग्राम्ड सेल डेथ कहा जाता है। इसमें सेल, जो सेल क्या होते हैं, डेड हो जाते हैं, जो सेल खराब हो जाते हैं, उनको एक प्रोसेस के थ्रू क्या किया जाता है, खत्म करा दिया जाता है, इसको कहा जाता है प्रोग्राम्ड सेल डेथ, ठीक। फिर आया है आपका एक next question, what is karyotype. Karyotype क्या होता है, तो कैरियोटाइपिंग क्या होती है आपको ये भी मैंने बताया है। कैरियोटाइपिंग में हम क्या करते हैं, सेल जो आप सॉरी आपके जो क्रोमोसोम हैं, क्रोमोसोम हैं उनके, उनको अरेंज करते हैं कैरियोटाइप के थ्रू, उनकी अरेंजमेंट करते हैं, ठीक है, पेयर जो आपके सोमैटिक और सेक्स क्रोमोसोम है उनको, ठीक है। रिसेप्टर्स, फिर रिसेप्टर्स आपको क्या है, रिसेप्टर्स आपको पढ़ाए गए हैं GPCR, intracellular receptor, extracellular receptor. Receptor क्या होते हैं, किसी सेल पे अगर ये मान लीजिए आपका सेल है, ठीक है, अगर ये आपकी सेल है इस तरीके से, इसके ऊपर इस तरीके से क्या पाया जाता है, रिसेप्टर्स, रिसेप्टर्स, ठीक है, जो सिग्नल को रिसीव करते हैं, यहाँ पे आते हैं लिगेंड्स, ये इससे बाइंड होते हैं और ये फिर सिग्नल पहुंचाते हैं सेल के अंदर, ठीक है। तो रिसेप्टर्स रिसीवर्स होते हैं, संग्राही होते हैं, क्या काम करते हैं आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो अब हम बात करने वाले हैं सेक्शन बी की। सेक्शन बी आपका कैसा क्वेश्चन पूछा जाएगा? सेक्शन बी में यहाँ शॉर्ट आंसर टाइप का क्वेश्चन है, मतलब इससे बड़ा लिखना है, जो पहला सेक्शन आपने लिखा उससे बड़ा लिखना है। यहाँ पे आपको कोई तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, कई सारे क्वेश्चन दिए रहेंगे लेकिन उसमें से आपको ओनली थ्री, केवल तीन लिखने हैं, ठीक है। तो कितनी अच्छी बात है, कई सारे आपके पास ऑप्शन है, उसमें से तीन लिखना है, ठीक है। टू हंड्रेड वर्ड्स में लिखना है, दो सौ शब्दों में इसको लिखना है, जिसमें से पहला ही क्वेश्चन, ये most of the favourite, most favourite question है सभी यूनिवर्सिटीज में मैंने देखा है। व्हाट डिफाइन द, मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में बताया भी है, define the structure of plasma membrane. Plasma membrane का आपको स्ट्रक्चर बताना है कैसा होता है। तो बेसिकली इसमें क्या बताना है आपको, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल वाला, कि इसमें लिपिड पाए जाते हैं, प्रोटीन्स पाए जाते हैं, ठीक है। प्रोटीन्स में एक्सट्रिंसिक प्रोटीन, इंट्रिंसिक प्रोटीन पाए जाते हैं, लिपिड्स में आपके फॉस्फोलिपिड्स है, स्फिंगोफॉस्फोलिपिड्स है, सारी चीजें मैंने आपको डिटेल में बताई है, वही लिखना है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, what write about cellular junction. Cellular junction वाली वीडियो भी आपके पास है। सेलुलर जंक्शन उसको कुछ फोर के बच्चों ने देखा है, फोर थाउजेंड बच्चों ने जब से पढ़ा है, काफ़ी अच्छी वो हैंड रिटन वीडियो है, बट काफ़ी अच्छी वीडियो है। तो सेलुलर जंक्शन क्या होता है उसके बारे में, तो जंक्शन का मतलब क्या होता है, जंक्शन क्या होता है, एक आप ट्रेन देखते हैं ना, ट्रेन में क्या होते हैं, ये स्टेशन इसको जंक्शन, दूसरी स्टेशन जंक्शन, क्या होती है, कम्युनिकेशन करते हैं। ये ट्रेन यहाँ से चली तो उसको यहाँ पे रुक के कुछ लोगों को उतारना होता है, कम्युनिकेट करते हैं जंक्शन। तो सेल में भी इसी तरीके के जंक्शन पाए जाते हैं, adhering junction, tight junction, gap junction, ये सब आपने पढ़ा होगा, उसके बारे में आपको लिखना है। फोर्थ क्वेश्चन है, make a labelled diagram of mitochondria. Mitochondria का आपको यहाँ पे सिर्फ यहाँ पे लेबल्ड डायग्राम मतलब डायग्राम आपको बता बना देना है। ये वाला जो डायग्राम है आपका, अगर मैं एक बनाऊं तो लेबल्ड डायग्राम माइटोकॉन्ड्रिया का कैसा है, ये वाला डायग्राम है, वेल लेबल्ड डायग्राम बनाना है आपको। आउटर मेम्ब्रेन हो गई बाहर की, इनर मेम्ब्रेन अंदर की हो गई, ठीक है। और इस तरीके से इसमें क्या होते हैं, इस तरीके से अब बताइए यहाँ क्रिस्टी पाई जाती है या सिस्टर्नी, ऊपर इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी पूछा गया था, अब आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो क्रिस्टी इसमें पाई जाती है, सिस्टर्नी किसका पार्ट होता है, गोल्गी कॉम्प्लेक्स का, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होते हैं कि यहाँ पे होता है आपका क्रिस्टी पाया जाता है, आउटर मेम्ब्रेन इनर मेम्ब्रेन, इसमें कुछ आपके एंजाइम्स पाए जाते हैं। सारी चीज़ें मैंने आपको डिटेल लेक्चर्स में बताई हैं कि आउटर मेम्ब्रेन में कौन सी एंजाइम्स होती है, इनर मेम्ब्रेन में कौन सी एंजाइम्स होती हैं, एटीपी पावर हाउस होता है, ठीक है, क्या क्या चीज़ें पाई जाती हैं, सारी चीज़ें इसकी आपको मैंने डिटेल में बताई हैं, आपको बस वीडियोस देखनी है, ठीक।
नेक्स्ट आपका पूछा गया डिस्क्राइब सेल साइकिल, आपको सेल साइकिल बतानी है। सेल साइकिल पूरा डिटेल में आपको बताया गया है कि किस तरीके से सेल साइकिल चलती है आपकी G one S G two M phase, M phase में भी प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, उसमें भी अगर डिवीजन की बात करते तो माइटोसिस, मियोसिस। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया what is penetrance and expressivity with example. ये तो मैंने पूरा बहुत अच्छे से बताया और सारे बच्चों को समझ में आया होगा कि पेनिट्रेंस क्या होता है और एक्सप्रेसिविटी। पेनिट्रेंस मतलब कोई चीज आपके अंदर प्रेजेंट है, आप उसको कितना एक्सप्रेस कर पा रहे हैं, एक्सप्रेसिविटी, और बहुत एग्जाम्पल के साथ मैंने बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि इसमें आपको बताना है कि, अ, व्हाट इज, अ, peroxisome, peroxisome आपको बताना है और डिस्क्राइब करना है उसका structure, describe the structure of peroxisome. Peroxisome भी मैंने बताया, उसका स्ट्रक्चर भी बताया है। फिर what is intracellular signalling, signalling write its type, ठीक है। तो इंट्रासेलुलर सिग्नलिंग और एक्स्ट्रा सेलुलर सिग्नलिंग दोनों के बारे में मैंने बताया है। आपको इंट्रासेलुलर सिग्नलिंग के बारे में लिखना है और उसके टाइप के बारे में, ठीक है। अ, आपके क्वेश्चन की तरफ जो है आपका describe characteristic feature of sex linked inheritance. तो सेक्स लिंक्ड, सेक्स लिमिटेड और sex, sex linked, sex limited के बारे में, सेक्स इन्फ्लुएंस्ड कैरेक्टर्स के बारे में मैंने बताया है। तो sex describe characteristics of sex linked inheritance, sex linked यानी कि मेल से रिलेटेड रहेगा कि फीमेल से रिलेटेड रहेगा, जैसे बाल्डनेस, गंजापन मेल से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये वाले डिजीज के बारे में मैंने आपको डिटेल में पढ़ाया है, तो आप वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो आप जाकर देख लीजिएगा, पूरे चैप्टर्स आपके कवर है, ठीक है। तो इतने क्वेश्चन आपको कुछ आपके टू से ले, आपके नाइन क्वेश्चन मिले, चा-, पाँच से छः क्वेश्चन, जिसमें से आपको थ्री क्वेश्चन, ओनली थ्री क्वेश्चन करने थे। अब हम बात कर लेते हैं अगर टाइप सी की, तो टाइप सी में आपको लॉन्ग आंसर टाइप, मतलब और बड़े में लिखना है, आपके 500 में लिखना है। पहले में 50 वर्ड्स, दूसरे में 200 वर्ड्स, तीसरे में 500 वर्ड्स, ठीक है। अब इसमें एक क्वेश्चन है वो भी 15 नंबर का है, ठीक है, 15 नंबर का बड़ा क्वेश्चन है। इसमें आपको वहां पे क्या था, इसके पहले वाला क्वेश्चन सेक्शन बी में भी आपसे प्लाज्मा मेम्ब्रेन से क्वेश्चन पूछा था, यहाँ पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन का फ्लूइड मोज़ेक मॉडल। तो ये दोनों क्वेश्चन रिलेटेड थे, अगर जिसने ये अच्छे से तैयार किया होगा तो उसके दो क्वेश्चन ऑटोमेटिकली हो गए होंगे, ठीक है। फिर अगर बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन से, तो describe structure and function of nucleus, जो कि मैंने आपको डिटेल में बताया है, फंक्शन और स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस, ठीक है। यहाँ पे ये आपके ट्रिपैनोसोमा वाला पूछ लिया है इस यूनिवर्सिटी में, ये वी बी पी एस यू का पेपर मैंने वहीं की वेबसाइट से उठाया है, V B S P U sorry, इस यूनिवर्सिटी का है। तो यहाँ पे इनमें थोड़ा सा ट्राइपेनोसोमा के बारे में पूछा है, तो आप कहिएगा तो मैं इसकी वीडियो दे दूंगी, ये आपके 5th semester में है बेसिकली। तो अगर आपको चाहिए तो मैं ट्रिपेनोसोमा का वीडियो आपको प्रोवाइड कर सकती हूँ, आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो यहाँ पे आपको life cycle of trypanosoma with suitable diagram आपको देना है, ठीक है, ट्रिपेनोसोमा की लाइफ साइकिल सूटेबल डायग्राम के साथ, ठीक। ये एक क्वेश्चन अलग बस।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, वैसे बाकी क्वेश्चन है, एक ही क्वेश्चन करना है आपको, बेसिकली चार क्वेश्चन दिए गए हैं तो उसमें आसानी से आप कर सकते हैं, बट अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हैं। Describes Mendel's law of heredity with suitable example, ठीक है। मेंडल की जो हेरिडिटी का लॉ है, जो कि आपको डिटेल में पढ़ाया गया, तीन लॉज दिए हैं मेंडल ने। बेसिकली उनके लॉ दो ही थे, एक हाइपोथेसिस था जो लॉ ऑफ डोमिनेंस था, बाकी लॉ ऑफ सेग्रीगेशन और लॉ ऑफ जो आपका लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट है, वो जो है दो लॉज थे, ठीक है। तो उसका सूटेबल डायग्राम के साथ आपको बताना है। तो जस्ट इतनी चीज़ें आपको करनी थी इस पेपर में। अगर मैं एक पेपर आपको दिखाना चाहूँ कि किस तरीके से ये है, ठीक है, आउटलाइन आपको दिखा दूँ तो ये पेपर आपका कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये पेजेस हैं, ये आपको एक साथ दिए गए हैं। ये पहला पेज रहेगा आपका, ठीक है, ये पहला पेज रहेगा इस तरीके से, ये दूसरा पेज इस तरीके से रहेगा, आपको इसको पीटीओ लिखा रहता है, प्लीज़ टर्न ओवर। फिर ये आपका तीसरा पेज रहेगा, ठीक है, और ये चार पेजों में कुछ इस तरीके से आपका पेपर आएगा, ठीक है। तो सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा कि उनका पेपर किस तरीके से आने वाला है, ठीक है। और कुछ भी अगर इसके अलावा आपको प्रॉब्लम होती है, क्वेरी होती है, तो आप कमेंट सेक्शन में या Telegram channel का लिंक, Instagram channel का लिंक, सब कुछ इसमें दिया रहता है, आप वहाँ से पूछ सकते हैं। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you everyone.